हेलो लवली बडीज, तो वेलकम बैक। आप सभी के लिए माय सैवेज वाइफ का लास्ट पार्ट लेकर आ गई हूँ आप सबकी बहुत बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट पर। तो सबसे पहले सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, जिस जिसने भी पिछली फोर एपिसोड नहीं देखी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन, आई बटन और एंड स्क्रीन पर मिल जाएंगे, वरना आधी अधूरी स्टोरी समझ नहीं आएगी। ड्रामे का रियल और फुल नेम वार्निंग अहेड है। वैसे तो ड्रामे का नेम डिस्क्रिप्शन और comments section में हम लोग मेंशन कर ही देते हैं, मगर कुछ स्टोरीज का नेम अगर हमें ना पता हो और दूसरे लोगों को पता हो तो comment में आप लोग दूसरों को जरूर मेंशन कर दिया करें। और अगर किसी और के पास किसी ड्रामे को लेकर कोई सजेशन हो कि आप उस ड्रामे की स्टोरी की एक्सप्लेनेशन चाहते होते हैं, तो हमारी टीम सबसे पहले देखती ही होती है कि किस comment पर ज्यादा से ज्यादा रिस्पॉन्स मिलते हैं, तो उस ड्रामे को हम लोग कंसिडर कर लेते होते हैं। चलिए फिर सेकंड लास्ट पार्ट की स्टोरी को स्टार्ट करते हैं और इसके साथ लास्ट पार्ट भी अपलोड कर दूंगी, तो उसे भी मस्ट वॉच कर लीजिएगा। लास्ट पार्ट तक देखा था शन को जंगली के लिए थ्री मंथ पहले से बुक करवाई गई डायमंड रिंग एनिवर्सरी पर देने के लिए मिल गई है। अंकल वो से जंगली की फैमिली के बारे में पूछता है तो उसे बताया जाता है वो सभी लोग तो वहाँ से भाग चुके हैं। तभी उसका ध्यान फौरन से जंगली पर जाता है, क्या वो भी भाग गई होगी। तभी वो उसे मिस्टर चैंग उसके डैड का मैसेज देता है, टाइगर गैंग वाले उसके पीछे हैं, तो कुछ दिन तक शैन को केयरफुल रहना होगा। और अंकल वो उसे जंगली के बारे में उसे अपने डैड को सब कुछ बताने का एडवाइस कर रहे होते हैं। शैन अपनी पत्नी के मामले को खुद देखना चाहता होता है और वो को लगता है बेवकूफी करने जा रहा है, आग पानी जैसे कभी एक नहीं हो सकते हैं। ऐसे ही टाइगर और मून क्लब एनिमीज हैं। जंगली के साथ पत्नी होने की वजह से नरमी करना उसे खुद पर भारी पड़ जाएगा। अंकल वो बोलते हैं अपनी जान बचाने के लिए एक काम करे, जंगली की बलि दे दे और डैड को बता दे उनके दुश्मन की बेटी है। और शैन उसे मुंह बंद रखने का बोलकर उसे वहां से जाने का बोलता है कि वो सब भूल जाए कि कुछ जानता भी है, सब कुछ वो खुद अकेले देख लेगा। जंगली शाओजी को जाकर बताती है कि वो जान चुकी है अपने माता पिता के मर्डरर और गद्दार मिस्टर चैंग के बेटे शैन से उसने शादी कर रखी है। और मिस्टर चैंग गद्दार जिन्होंने 15 ईयर पहले गैंग की पोजीशन पाने के लिए गद्दारी से मेरे माता पिता को खत्म कर दिया था। फिर शाओजी से एक गन मांग लेती है और वो उसे साथ में केयरफुल रहने की आखिरी रिक्वेस्ट करता है। शैन घर वापस जाता है। जंगली ने उसके लिए कैंडल लाइट डिनर सजा रखा होता है और उसके लिए वेट कर रही होती है। उसकी हेल्प करने के लिए आगे बढ़ती है, मगर सर्द लहजे के साथ उसे हेल्प की नीड नहीं है, खुद कर लेगा बोलता है। सीट पकड़ने तक अनजान रहने का नाटक करता है और पूछता रहता है क्या कोई खास दिन है इतना बड़ा डिनर। फिर वो चालाक होती है तो बोलती है कि उसे मालूम पड़ा है किसी और औरत के घन चक्कर में फंस रहा है। सीनियर मेड से उसे दोबारा अपने कदमों में लाने का टोटका उसे पता चला है और जो शैन को जचता नहीं है उसे अच्छा नहीं लगता। भड़क उठता है, क्या पागलपना है, मैं और किसी और औरत के चक्कर में। सुनकर बोलती है कितना अच्छा होता ना कि सचमुच में कोई और औरत तुम्हारी लाइफ में होती, कम से कम मुझे तुमसे लड़ने का मौका ही मिल जाता। फिर उसको पूछती है इससे पहले वो दोनों कभी नहीं लड़े हैं ना, तो नो बोलता है कि नहीं कभी नहीं। तो बोलती है सुना है लड़ने से रिश्ता मजबूत होता है, तो क्यों ना हम भी लड़ें। तो चलो फिर लड़ने का टॉपिक रखते हैं कि तुम अब बहुत बदल गए हो, मैं तुम्हारे सामने रोऊंगी, चिल्लाऊंगी, तुम्हें वीशन के बारे में बताने के लिए फोर्स करूंगी। मतलब एक फर्जी लड़की का नेम रखती है। वन टू थ्री और फिर स्टार्ट हो जाते हैं। पूछती है मुझे चाहते हो या उससे? बोलता है तुम्हें चाहता हूँ। लो बात ही खत्म कर दी, अब क्या बोले, जाकर सीट पकड़ लेती है। भाई अब वो पूछता है मुझे चाहती हो? उसका भी यस होता है, हाँ चाहती हूँ। भाई शन के पास टॉपिक खत्म नहीं होता। बोलता है पता भी है लव में ऑनेस्ट रहना होता है। बोलती है नहीं, मैरिज में रहो ऑनेस्ट, लव में ऑनेस्टी का भला क्या काम। इसमें तो लोग एक दूसरे के लिए जान ले देकर एक दूसरे का लव साबित करते रहते हैं अक्सर। प्यारा समझ गया कि अच्छा मुझे ही कुर्बानी का बकरा बनाना चाहती है, और वो भी जस्ट लाइक। चलो जल्दी समझ गए। अब की बार बोलती है कि सामने रखे गिलास में रखी वाइन को छूने की हिम्मत है तो जरा छू कर दिखाओ और फिर देखना कि तुम्हारे साथ होता क्या है। वो वाइन का गिलास पकड़ता है और ड्रिंक करना स्टार्ट करता ही है। लिप्स को छूते ही ये घुमाकर फोर्क दे मारती है, गिलास छनाक से टूट जाता है। फिर चाकू छुरियां गोलियां सबका सब जो जो मिलता जाएगा एक दूसरे पर तान लेते हैं। पूछती है वाइन को छूने की हिम्मत क्यों की? बोलता पत्नी ने बोला तो करना तो था ना, डिसओबे तो नहीं कर सकता है। अब अगर उसे पति की तरह ट्रीट करे तो अच्छा होगा। बोलती है नहीं करना उसे पति की तरह ट्रीट। शूट खोल देती है, उसके पीछे लगी पेंटिंग उड़ा देती है। शन को बुरा लगता है। बोलती है फिक्र न करो वैसे भी फेक थी। पूछता है फेक थी पर तुमने ही तो ऑक्शन में मेरे लिए बाय की थी। बोलती है बहुत भोले हो, मैं क्यों तुम्हारे लिए बाय करके तुम्हारे पैसे बचाने लगी। असल में उसने बाद में इसे भेजकर फेक इसे दे दी होती है और उस रियल वाली पेंटिंग का मिला हुआ रोकड़ा जाकर जुए में लगा चुकी होती है। शन को तो सब मालूम हो चुका था। उसको बोलता है कभी एक बार भी जीती तो है नहीं, अगर पैसा बचाना था तो जुआ ही ना खेलती ना। बोलती है उसने ही तो पहले बोला था कि मुझसे सेटिस्फाइड नहीं है, तो जुआ ना खेलती तो और क्या करती, मन भी तो बहलाना था ना। फिर इसको बोलता है कि वो जानता है उसने इससे शादी इसके डैड मिस्टर चैंग को उड़ाने के लिए कर रखी है। अरे पहले दिन जब वो उससे मिली थी तो क्या उसने इसे अपने डैड के साथ रिलेशनशिप क्लियर नहीं बता दिया था, मगर फिर भी शादी के लिए राजी थी। बात घुमाने लगती है, उसे ऐसा समझता है क्या, वो क्यों उसके डैड को उड़ाने लगी। बोलता है ज्यादा शानी न बने, वो सिर्फ हाँ या ना बोले तो फौरन से मान जाती है। सिर्फ पप्पा क्यों, बेटा की गर्दन भी उड़ानी है, उसे फिक्र न करे। अब तक लव का तो वैसे भी सारा सिर्फ ढोंग कर रही थी उसके साथ। अब वो भी शूट खोलता है, ठा ठा करके टेबल का ये सीन रोमांटिक बन जाता है, जैसे टेबल पर फायरवर्क्स फूट रही हूँ। चेयर के पीछे छुपे हुए उसे भी फिक्र लगती है, अरे वो तो बहुत ही ज्यादा सीरियस ले गया है। अब उससे पूछ रहा था क्या वो उसे बताएगी टाइगर गैंग के लीडर ने उसे ऐसा क्या ऑफर कर रखा है, इसके साथ गद्दारी की, धोखा देने और प्यार के जाल में फंसा कर हार्ट करने, इवन के उड़ाने तक के लिए तैयार है। और वो जानता है कि उसने कुछ और लोगों को भी उड़ा रखा है। तो क्या टाइगर गैंग के प्रेजेंट शियो के साथ अपने रिलेशनशिप को जरा डिफाइन करना लाइक करेगी, जिसके लिए स्पाई बन गई है और अपनी लाइफ को भी रिस्क पर डाल रखा है। भाई वो थी नो आंसर के साथ जिस ठा ठा करके कि मैं नहीं मेरी गोली बोलेगी और वो जल्दी से छुप जाता है। अरे वो उस पर चढ़ दौड़ती है, उसे गद्दार कहने की हिम्मत कैसे उसकी, वो उसे गद्दार कहने के काबिल नहीं समझती है। जंगली से बेहतर और कोई गद्दारी का मतलब नहीं समझ सकता है। और बोलती है अगर उसे सचमुच में मन से चाहता है तो उसे नरमी से पेश आता ना, मगर कैसे अभी तक उसके सामने ठीक से कभी पेन तक ना पकड़ पाने वाला एक नर्म मुलायम दिखने वाला मर्द आज कैसे एकदम बेरहम और एग्जैक्ट निशानेबाज निकला उसके सामने, वो तो इसी पर हैरान है। और देखो तो धोखेबाज इसे बोलता है। अरे वो भी छुपे छुपे वहीं से बोलता है, पर उसे खुद को नहीं लगता है कि वो कोई बढ़िया निशानेबाज है। अगर होता तो उसे क्या लगता है कि वो अभी तक जिंदा खड़ी होती। अरे उसे उस जगह से बाहर निकालने के लिए चैलेंज करती है। अभी हिम्मत है तो सामने निकलकर निशाना दिखाए ना जरा। मकड़ी की तरह मक्खी को फंसाने का जाल फेंक रही थी कि वैसे भी इससे ज्यादा तो उसे वो पेंटिंग पसंद थी, तो इसे शूट कर ही दे। जिस पर बोलता है अबे पगला गई हो, उसे वो मोनेट अच्छी लगी बिकॉज उसने खरीद कर दी थी। बोलता है अब जैसे उसकी दी गई कोई वैनगो नाम की चीज उसे अपने बेडरूम में पसंद है। बताती है वो भी फेक है, वो भी कम नहीं होता कि हाँ हाँ ऑलरेडी जानता है, बस बताकर उसे सेंड नहीं करना चाहता था कि वो जान गया है, उसे फेक चीजें दिए जा रही है। और बोलता है कि चलो बात निकल ही पड़ी है तो फिर जरा मेरे को बता दियो आखिर उससे जुड़ी कोई ऐसी चीज भी है या बात जो सच्ची भी है, जो कि कुछ भी सच्चा नहीं होता। अपनी सभी फेक चीजों की लिस्ट बताना स्टार्ट करती है। शैन के उसको अभी तक खिलाए गए पेंट हाउस उसे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, इसके बजाय वो स्पाइसेस खाना लाइक करती है। हाई हील पहनना उसे जहर लगती है, वो स्नीकर और फ्लैट पहनकर कंफर्ट रहती है, इसे तो वो भी पसंद नहीं है जैसे वो उसे लव करता है। जिसे सुनकर तो वो बोलता है बस बस बहुत हो गया, ज्यादा आगे जा रही हो, सब मान लूंगा, मगर ये जो आखिर पर लव वाली बात बोली है इस पर जरा फिरकी घुमाओ, कल्टी मार लो। भाई वो थी कि वो ना रुकेगी अब, तो बोलती है इसको इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं लगता है जो चीजें बाय करके लाता है, जैसे कि उसे उसके पुराने फैशन के बाय करके लाए गए रेड रोजेस भी अच्छे नहीं लगते हैं। बोलता है अच्छा अब वो उसे ओल्ड फैशन भी लगता है, वो शादी करने से पहले तो इसी मुंह से मेरे को आउटस्पोकन और क्यूट कहते नहीं थकती थी। जिस पे फटक से बोलती है अबे झूठे, पहले तूने मेरे को परस्यू किया था। वो बोलता है नहीं नहीं तूने किया था। अरे फिर दोनों के बीच में तू तू मैं मैं की जंग स्टार्ट हो जाती है। अरे ठा करके एक दूसरे से मनवाने लगते हैं कि लो पिस्टल भी खाली हो चुके थे कि जरा ठा ठा चलाकर एक दूसरे से मनवा ही लेते कि पहल किसने की थी। अब हाथों को घुमाती है मगर फौरन से रोक लेता है कि उसने भी चूड़ियां नहीं पहन रखी है ना, अगर चाहे तो वैसे पहना सकती है, पर चलो मैं पहना देता हूँ, चूड़ियां नहीं प्यार वाला जफा। ये गोल गोल घुमाकर फर्श पर जा पटकता है। पर बच्ची थी दिल की कच्ची, सो उसके हुस्न में भटक गई। उसको खुद में खोया देखकर पूछता है अबे कुछ होश वोश खबर है? फिर तो उससे छुड़वाने के लिए जोर लगाती है। और फिर ये उसको घुमाकर अब के बार उसके ऊपर थी। फिर उसे उसके कोट में से कुछ अपने पेट में चुभ रहा था। वो कोट की पॉकेट में हाथ डालता है तो ये और क्या डायमंड रिंग थी जिससे उसे छीनने लगती है, मगर वो फौरन से दूर फेंक देता है। ना तेरी ना मेरी। वो देख लेती है, उसे पूछने लगती है कितने कैरेट की बनवा कर लाया है। फौरन से झूठ बोलता है ये उसके लिए नहीं है। उसको बोलती है चलो जल्दी जाकर खोजते हैं इसे। फिर दोनों के उठते हुए शान के हाथ पर चोट का बच्चा लग जाता है, जिस पर जंगली को उसकी फिक्र होने लगती है, ठीक तो है ना। और इसको अपनी फिक्र करते देखकर मुस्कुराने लगता है। वो भी देख लेती है कि जान गया कि मैं लव करती हूँ। फौरन से उठने लगती है तो रोक लेता है, तो बोलती है उसे यहाँ का म्यूजिक अच्छा नहीं लग रहा है। तो आगे से बोलता है कि उसे भी उसका ये लेस वाला गाउन अच्छा नहीं लग रहा है। तो बता देती है कि उसने ये इसलिए पहन रखा था कि अगर ऐसे फाइट और ठा से उसके काबू में ना आया तो उसे बेड में ले जाकर काबू कर लेगी, इसलिए पहन रखा है। तो बोलता है अच्छा बड़ी शानी हो गई हो। फिर इसको बोलती है उसे बताना चाहती है इसे तो न्यूज़पेपर पढ़ना भी पसंद नहीं है, मगर अपने स्टेप फादर शियो के हिडन मैसेजेस के लिए पढ़ती रहती है। और उसके हिडन मैसेजेस वाली बात सुनकर तो फौरन से उसके मुंह से फिसल जाता है कि वो जानता है गुमालिन को इसने टिपकाया था। जब वो उसकी तरफ गौर से देखती है तो समझ गया कि इधर उधर निकल गई है, मगर अब बताना पड़ जाता है कि उस दिन वेटर बना हुआ इसी जगह पर तो था और उसने भी उसे मास्क ड्रेस में पहचान लिया था। फौरन से बोलती अच्छा तुम थे। तो बोलता है कि वो चुप रहे, वो बोल रहा है ना तो उसकी बात सुने। तो मिस शैन सुनो, शादीशुदा होकर छी छी कैसे उस दिन तुम मेल वेटर को घूरे जा रही थी।